आप देख रहे हैं रुक जाना नहीं जून 2018 का गणित का पेपर टेंथ क्लास का। तो चलिए देखते हैं इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए थे। अभी आपके जो एग्ज़ाम हो रहे हैं, अगर आपको उसमें से किसी भी पेपर का सोल्यूशन चाहिए, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, तो उस पेपर को हमें व्हाट्सएप करिए एग्ज़ाम होने के बाद में। व्हाट्सएप नंबर है eight four six nine zero double two five six eight पर। व्हाट्सएप करने के बाद में आपको एक वीडियो मिलेगी, इस वीडियो में आपका सारा सोल्यूशन मिलेगा। उसको देख करके आप अपने नंबर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपके कितने नंबर आए हैं, जिससे आप अगले एग्ज़ाम की अच्छी तैयारी कर सकेंगे। अगर नंबर कम आते हैं तो आपके अगले एग्ज़ाम्स जो हैं वो आपके पूरक का काम करेंगे। तो ये है आपका पहला क्वेश्चन, सही विकल्प चुनना है, जिसमें आपका हिंदी मीडियम के लिए यहाँ पर इसके नीचे अभी इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चन हैं। तो यहाँ पे जब A one upon A two बराबर नहीं होगा B one upon B two, तो समीकरण निकाय A one X plus B one Y plus C one equals to zero तथा A two X plus B two Y plus C two equals to zero होगा, तो इसके कितने हल होंगे ये आपको बताना है। इसके बाद में सेकंड है, दो संख्याओं का योग चालीस एवं अंतर बीस है तो संख्याएं कौन सी होंगी ये आपको बताना है। उसके बाद में पी के पी जो है वो दे रखा है एक बटे एक्स प्लस वन और क्यू दे रखा है X square minus one upon X minus one, तब पी इंटू क्यू का मान कितना होगा ये आपको बताना है। इसके बाद में आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जहाँ पर X square minus two X के शून्यांक आपको बताने हैं, कितने शून्यांक होंगे। पांचवा क्वेश्चन में आपको नौ कॉमा बारह का तृतीय अनुपात जो है वो आपको बताना है। इसका इंग्लिश वर्जन आपके सामने है, वही क्वेश्चन जो है यहाँ पर रिपीट किए गए हैं इंग्लिश वर्जन में, तो आप इसको देख सकते हैं। इसके आगे का जो है क्वेश्चन ये भी मैं दिखा देता हूँ, और आगे चलते हुए हम जो दूसरा क्वेश्चन है उसको देखेंगे, तो उसमें हम आगे की डिस्कशन करेंगे। तो ये हो गया आपका एम सी क्यूज़ के क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम के लिए। अब आगे आ जाते हैं हम रिक्त स्थानों की पूर्ति करने हैं। तो यहाँ पर जो है आपका पहला है एक आपका वह समीकरण जिसमें अज्ञात राशि की अधिकतम घात हो दो हो, तो वो कौन सी समीकरण कहलाती है ये बताना है आपको। उसके बाद में घसारे की दर सदैव खाली स्थान होती है, यानी कि the rate of depreciation is always कैसी होगी ये आपको बताना है। यदि दो त्रिभुजों के संगत कोण का कोण समान हो तो वे त्रिभुज कैसे होंगे, उसको कैसा बोलते हैं, आइसोसेलस, आइसो आपका या इक्विलेटरल कैसा ट्रायंगल होगा ये बताना है। किसी वृत्त के बाह्य बिंदु से खींची गई दो स्पर्श रेखाएं जो है सदैव बराबर होती हैं, सदैव बराबर होती हैं, ऑलवेज इक्वल होती हैं, है ना। इसके बाद में जो किसी वृत्त के बाह्य बिंदु एक घन के विकर्ण की लंबाई अगर बारह अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर है तो घन की कोर की जो है लंबाई आपको बतानी है कितना है। विकर्ण की लंबाई अगर इतनी है तो घन के कोर की आपको लंबाई बतानी है, ठीक है। Length of the two tangents down from the external point of a circle are always equal. और दूसरा जो है आपका diagonal of a cube is twelve root three centimetre, then the length of the edge of the cube is, तो एज एक मतलब एक किनारा आपको बताना है उसकी लंबाई कितनी होगी। इसके बाद आ जाइए सत्य असत्य की जांच करनी है। तो सेवा कर अप्रत्यक्ष कर है या नहीं है, आपको ट्रू एंड फॉल्स बताना है। वृत्त की समान जीवाएं केंद्र पर समान कोण बनाती है। सात आठ नौ का समांतर माध्य नौ होगा और तीन असंग असंख रे, अंश अंश रेख बिंदु से होकर एक और केवल एक ही वृत्त जाता है। ये क्या आप सही बता सकते हैं? इसके बाद में नेक्स्ट जो है आपका क्वेश्चन इसमें पूछा गया, यदि मीनार की ऊंचाई एवं छाया उसकी छाया की लंबाई समान हो तो सूर्य का उन्नयन कोण तीस डिग्री होगा। तो ये चीज़ें आपके सामने यहाँ पर पांचों क्वेश्चंस के जो इंग्लिश वर्जन है यहाँ पर दिए गए हैं, इनको आप देख सकते हैं। इसके बाद में सही जोड़ियाँ बनाना है, यानी कि कॉलम ए से कॉलम बी को मैच करना है। यहाँ पर वैल्यूज़ दे रखी हैं ए कॉलम में और बी में भी वैल्यूज़ दे रखी हैं, इनमें से जो वैल्यूज़ जिसकी है उसके सामने उसको मिला देना है। इसका इंग्लिश वर्जन यहाँ पर आपके सामने है, कॉलम ए से कॉलम बी को मिलाना है। इसके बाद में पांचवा जो क्वेश्चन है इसमें प्रत्येक का एक एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर देना है। तो पहला क्वेश्चन है education cess rate is current assessment year, तो आपको इसका जो है आपको बताना है education cess rate of current जो होता है वो कितना होता है। इसके बाद में write the statement of Pythagoras theorem, Pythagoras theorem का स्टेटमेंट आपको देना है, चाहे तो आप समीकरण भी लिख देंगे तो भी चल जाएगा काम, जिसका आपका होता है एच स्क्वायर इक्वल्स टू आपका बी स्क्वायर और आपका जो होता है हाइपोटेनस बेस और आपका जो है एक पी परपेंडिकुलर, तो ठीक है उसके रिलेशन को लिखना है। इसके बाद में the if the radius of a circle is seven centimetre then find the area of the circle. तो ये सर्किल का एरिया जो होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, तो आपके पास आर गिवन है, पाई आर स्क्वायर में आर रख देंगे और वैल्यू आपके सामने होगी। इसके बाद में चौथा क्वेश्चन है the edge of a cube is twelve centimetre, find the length of the diagonal of the cube. पहले डायगोनल दिया था, अब एज पूछा है, अब एज दिया है, अब डायगोनल पूछ रहा है। डायगोनल का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। Find the mode of the following data, यहाँ पे फॉलोइंग डाटा दिया हुआ है, इसका मोड आपको निकालना है। इसके बाद में थेल्स प्रमेय का कथन लिखना है आपको, थेल्स का जो प्रमेय है उसको लिखना है आपको। इसका और ऑप्शन में है write the statement of angle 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 similarity property, तो ए ए ए जो प्रॉपर्टी है उसका आपको बताना है कौन सी प्रॉपर्टी होती है। उसके बाद में सातवां जो क्वेश्चन है, यहाँ पर एक त्रिभुज दिया गया है, इस त्रिभुज में जो है डी ई समांतर है बी सी के, यदि A D upon B D बराबर तीन बटे पाँच हो तथा भुजा ए सी बराबर छः सेंटीमीटर हो तो भुजा ए ई का मान आपको निकालना है। ठीक है, इसके बाद में अथवा में अगर जो ऑप्शन है इसका अगर आपको चाहिए तो ये भी कर सकते हैं आप। यहाँ पर जो है देख लीजिए, सिद्ध करना है आपको कि एट सेंटीमीटर और पंद्रह सेंटीमीटर तथा सत्रह सेंटीमीटर समकोण त्रिभुज की भुजाएं हैं और कौन सी भुजा 90 डिग्री के विपरीत है, ये आपको बताना है।
इसके बाद में आठवां क्वेश्चन है, समरूप एवं समरूपता का क्या अर्थ है ये आपको बताना है। सिमिलरिटी और सिमिलर में दोनों में जो है क्या अर्थ है इनका बताना है, अंतर नहीं पूछा है, अर्थ पूछा है। और ऑप्शन में दो त्रिभुजों के भुजाओं का कोण के माप निम्न अनुसार दिखाए गए हैं, जो कि ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल पी क्यू आर है, के समरूप है या नहीं आपको बताना है। तो यहाँ पे ए बी और ए सी की वैल्यू दे रखी है और एंगल ए दे रखा है और पी क्यू और पी आर दे रखा है और एंगल पी दे रखा है। तो ये बताना है कि समरूप है या नहीं है। इसके बाद आ जाइए, इसका इंग्लिश वर्जन नीचे लिखा हुआ है। आठवें क्वेश्चन के बाद में हम चलते हैं अब नौवें क्वेश्चन पे। दस मोटरसाइकिलें सवारों की गति किलोमीटर प्रति घंटा में रिकॉर्ड की गई हैं जो निम्नलिखित हैं। तो उपरोक्त आंकड़ों से आपको माध्य निकालना है, यानी कि आपको मीन फाइंड आउट करना है। और ऑप्शन में है माध्यिका की दो विशेषताएं बतानी है, मेरिट्स ऑफ मीडियन की। उसके बाद में ऑप्शन नंबर टेन जो है, यानी क्वेश्चन नंबर टेन है, इसमें एक पासे को उछालने पर विषम अंक प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो एक पासे में आपको पता ही है टोटल छः अंक होते हैं और उसमें से विषम अंक जो होते हैं वो कितने होते हैं, तो आपका एक होता है, तीन होता है और पाँच होते हैं। तीन ही अंक विषम होते हैं और टोटल नंबर छः होते हैं। तो तीन बटे छः कर देंगे, काट देंगे तो एक बटे दो आंसर आ जाएगा। अब इसके बाद में अथवा में है, यदि कल बरसात होने की प्रायिकता दो बटे तीन है तो कल बरसात ना होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। मतलब कि कल अगर बरसात होने की प्रायिकता दो बटे तीन है, यानी बरसात होगी या नहीं होगी, दो ही ऑप्शन है, ठीक है। और बरसात होने के तो उसमें भी आपका वही आएगा, दो बटे तीन ही आएगा, ठीक है। तो ये भी आपका आंसर सही हो जाएगा। इसके बाद में ग्यारहवां क्वेश्चन की बात करें तो दी गई आकृति में आपको जो है एक्स वाई का मान निकालना है, आराम से निकल जाएगा। इक्वेशन आप जानते हैं इसका पूरा का पूरा जो है एंगल का जो आप इक्वल करेंगे थ्री सिक्सटी के बराबर होता है। हमेशा जो एक चतुर्भुज होता है उसका एंगल होता है थ्री सिक्सटी के बराबर। तो इन सभी कोणों को जोड़ करके थ्री सिक्सटी सभी डिग्री वाले कोणों को एक तरफ ले जाएंगे और एक्स वाई वाले अलग अलग रख लेंगे, बस आपका आंसर निकल जाएगा। इसके बाद में सिद्ध करना है कि वृत्त की समान जीवाएं केंद्र पर समान कोण बनाती है, ये आपका थ्योरम है, इसको प्रूव करना होता है। इसके बाद में सिद्ध करो कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब उसे समद्विभाजित करता है, ये भी आपकी थ्योरम है, इसको भी आपको प्रूव करना है। इसके बाद में अथवा में आया है, यदि वृत्त की जीवा की लंबाई तीस सेंटीमीटर है, जीवा वृत्त के केंद्र से आठ सेंटीमीटर की दूरी पर है, तो वृत्त की त्रिज्या आपको निकालना है। इसमें कोड वाला क्वेश्चन है। इसके बाद में तेरहवां जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा क्या गया है आपसे कि माध्यिका निकालनी है दी गई डाटा के हिसाब से। और ऑप्शन में है आपका write three use of cost of living index number. अब इसके बाद में चौदहवां जो क्वेश्चन है, इसमें एक तालिका दी गई है जिसमें अंतराल दिया गया है और फ्रीक्वेंसी दी गई है, तो इसमें आपको बहुलक ज्ञात करना है, ठीक है। बहुलक यानी कि मोड होता है आपका, उसको निकालना है। और ऑप्शन में जो आया है क्वेश्चन इसी का, तो इसमें पूछा गया है एक फांसे को फेंकने पर चार सबसे बड़ा अंक आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, यानी कि find the probability of getting the number greater than four in a single throw of a dice. अगर एक बार फेंके जाएगा तो चार से बड़े अंक दो ही है, या तो पाँच आएगा या छः आएगा, यानी कि दो ही प्रोबेबिलिटी है दो अंकों के आने की। और आपको पासा एक बार फेंकना है और अंक टोटल अंक होते हैं आपके छः, छः में से दो ही आ रहे हैं तो दो बटे छः, और दो से छः को काटेंगे तो दो एकम दो, दो तिया छः, तो एक बटे तीन इसकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। इसी तरह पंद्रहवां क्वेश्चन है, समीकरण निकाय को हल करना है, आराम से सॉल्व कर सकते हैं इसको। बस आपको जो है इसको मल्टीप्लाई करके दोनों में से किसी एक पार्ट को इक्वल कर देना है दूसरे के, और बस प्लस माइनस करके काट देना है। और ऑप्शन में एम के वे मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए निकाय एम की वो वैल्यू निकालनी है जिसके लिए ये जीरो प्राप्त कर सके, ठीक है। उसके बाद में आ जाइए सोलहवें क्वेश्चन पे। तो सोलहवां जो क्वेश्चन है यहाँ पर दो संख्याओं का योग अस्सी है तथा तथा पहली संख्या दूसरी से बीस अधिक है, तो संख्याएं आपको ज्ञात करनी है। तो आपको पहले संख्या माननी पड़ेगी, उसके बाद में आपको जो है कंडीशन के हिसाब से इक्वेशन बना के सॉल्व करना पड़ेगा। और ऑप्शन में आया यदि दो कुर्सी तीन मेज़ों का मूल्य आठ सौ रुपये है और चार कुर्सी तीन मेज़ों का मूल्य जो है एक हज़ार रुपये है, तो दो कुर्सी और दो मेज़ों का मूल्य निकालना है। बहुत ईजी है, सबसे पहले आपको एक मेज़ और एक कुर्सी का मूल्य निकालना है, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं आएगी, आराम से आप दो कुर्सी और दो मेज़ का जो है मूल्य निकाल सकते हैं। उसके बाद आ जाइए सत्रहवें क्वेश्चन पे, यदि x upon b plus c है, y upon c plus a है और z upon a plus b है, सारे अगर इक्वल हैं तो आपको सिद्ध करना है b minus c into x plus c minus a into y plus a minus b into z equals to zero होता है। और ऑप्शन में जो है आपको बताना है ग्यारह बीस छब्बीस पचास में से प्रत्येक से क्या घटाया जाए कि शेषफल समानुपाती हो, ठीक है। अब इसके बाद में अट्ठारहवां क्वेश्चन है, solve the equation x square minus five x minus six equals to zero by formula method. बहुत ईजी है ये। उसके बाद और ऑप्शन में आया हुआ है समीकरण six x square minus x minus two equals to zero, इसमें मूलों की प्रकृति आपको निकालनी है, फाइंड द रूट्स, है ना। इसके बाद में आ जाइए उन्नीसवें क्वेश्चन पे, तो सौ मीटर ऊंची एक मीनार की चोटी और उसके आधार से एक चट्टान की चोटी के उन्नयन कोण क्रमशः तीस डिग्री और पैंतालीस डिग्री है। चट्टान की ऊंचाई आपको बतानी है, यानी कि हाइट निकालनी है। ये हाइट एंड डिस्टेंस चैप्टर जो है उसमें से आया हुआ है ट्रिग्नोमेट्री सेक्शन का, तो आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। इसके बाद में और ऑप्शन में है आपका from a point on a ground twenty metre away from the foot of the tower the angle of elevation is thirty degree, find the height of the tower, जिसमें रूट थ्री की अगर वैल्यू आपको लेनी पड़े तो वन पॉइंट सेवन थ्री टू ले सकते हैं। बीसवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है आपसे कि एक वृत्त में चाप की लंबाई एवं त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके केंद्रीय कोण जो है एक सौ पचास डिग्री व त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है।
और ऑप्शन में है the length and breadth and the height of the cuboid, cuboid है क्यूब नहीं है, ध्यान रखना है आपको, जिसमें एल बी एच होता है, तीनों अलग अलग डिस्टेंस होती हैं। 12 centimetre, 11 centimetre, 10 centimetre. Find the surface area of the cuboid. तो सरफेस एरिया का आपके साथ आपको पता ही है फॉर्मूला क्या होता है, वॉल्यूम नहीं निकालना है, सरफेस एरिया निकालना है। वॉल्यूम में तो सीधा सीधा L into B into H हो जाता है, यानी बारह गुण बारह इंटू ग्यारह इंटू दस हो जाता तो वॉल्यूम निकल जाता, लेकिन यहाँ सरफेस एरिया पूछा है तो आपको L into B, B into H और एल इंटू एच करना पड़ेगा, तो आपके पास फॉर्मूले से पूरा आंसर आ जाएगा। यानी एक बार बारह गुणा ग्यारह, फिर ग्यारह गुणा दस और फिर बारह गुणा दस कर देंगे, इन सभी को जोड़ देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। उसके बाद इक्कीसवां क्वेश्चन है, एक आठ सेंटीमीटर व्यास वाले धातु के बेलन को पिघला करके बारह सेंटीमीटर वाले कितने गोले बनाए जा सकते हैं, बेलन की ऊंचाई नाइन्टी सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले आपको इसका क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा व्यास वाले बेलन का, उसके बाद में आपको क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा उसका, उसके बाद दोनों को आपस में भाग देना पड़ेगा तो नंबर ऑफ जो है सिलेंडर निकल जाएंगे या फिर जो मेटालिक सिलेंडर जो है वो निकल जाएंगे। और ऑप्शन में है एक शंकु की त्रिज्या सात सेंटीमीटर, ऊंचाई नौ सेंटीमीटर है, इसका आयतन समान त्रिज्या वाले एक दूसरे शंकु के वक्र पृष्ठ के बराबर है, इस शंकु का तिर्यक ऊंचाई यानी स्लांट हाइट आपको फाइंड आउट करनी है, ठीक है। इसके बाद में आ जाइए बाईसवें क्वेश्चन पे, तो यहाँ पर गुणनखंड करना है आपको, ए स्क्वायर इंटू में है B plus C plus B square C plus A into C square A plus B plus two A B C है, तो इसको फैक्टराइज करना है, ठीक है। और ऑप्शन में है आपको एक समीकरण दी गई है, तो इसमें कौन सा परिणय व्यंजन जोड़ा जाए कि x square plus one upon x minus two प्राप्त हो जाए, ठीक है। इसके बाद में तेईसवां जो क्वेश्चन है इसकी बात करें तो यहाँ पे पूछा गया है यदि अल्फ़ा और बीटा वर्ग समीकरण A x square plus B x plus C equals to zero के मूल हों तो alpha upon beta plus beta upon alpha का मान ज्ञात करना है। और ऑप्शन में है दो क्रमागत प्राकृतिक संख्याएं ज्ञात करो जिनके वर्गों का योग तीन सौ तेरह है, तो find two consecutive natural numbers whose squares have the sum three one three. इसके बाद में चौबीसवां जो क्वेश्चन है, एक घड़ी नगद नौ सौ साठ रुपये या चार सौ अस्सी रुपये आंशिक भुगतान पर दो सौ पैंतालीस रुपये की दो मासिक किस्तों पर दी गई किस्त योजना की ब्याज दर आपको निकालनी है। और ऑप्शन में है दो हज़ार रुपये का तीन वर्ष के लिए पाँच प्रतिशत की दर से चक्रवृद्धि ब्याज जो है आपको निकालना है और साधारण ब्याज भी निकालना है, दोनों निकालना है, कंपाउंड और सिंपल इंटरेस्ट दोनों। पच्चीसवां है एक त्रिभुज की भुजाएं चार, छः और आठ सेंटीमीटर है, इसका परिगत वृत्त खींचिए, यानी कि जो वृत्त है उसको खींचना है आपका, रचना के पद भी आपको लिखने हैं। अथवा में आया है इसका जो उसको देख लेते हैं, तो अथवा में पूछा गया त्रिभुज एबीसी की रचना कीजिए, इसमें आपको केवल ड्रॉ करना है और उसके स्टेप्स लिख देने हैं। बीसी बराबर सिक्स पॉइंट फाइव है, एंगल ए पैंतालीस डिग्री है और ऊंचाई ए डी बराबर फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है। और छब्बीसवां जो क्वेश्चन है इसकी बात करें तो लास्ट क्वेश्चन है, बिना सारणी के उपयोग करना है, उपयोग करें आपको सिद्ध करना है sec thirty seven upon cosec fifty three plus sine forty two upon cos forty eight degree बराबर टू होता है, ठीक है। आपको एल एच एस ही प्रूव करना पड़ेगा, राइट राइट हैंड में साइड में तो केवल दो ही है, तो आपको आर एच एस वाला एल एच एस वाला ही लेफ्ट हैंड साइड वाला ही लेना पड़ेगा।
और ऑप्शन में है निम्न समीकरण को सिद्ध करना है, तो यहाँ पर भी आपका एल एच एस भी ले सकते हैं, आर एच एस भी ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। तो one plus cos theta upon sine theta है, बराबर करना है इसको sine theta upon one minus cos theta के बराबर। तो ये है आपका question paper mathematics tenth class का 2018 का। तो आशा करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। पूरे क्वेश्चन पेपर्स देखिए पुराने साल के, आपका स्कोर अच्छा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। Thank you very much for watching this video till the end.